महराश्ट्र की धुलिया जिल्ले की यह भूमी एक तरफ यहां सुलवाडे बैरेज प्रकल्प से रुका हुआ तापी नदी का यह विशाल का यह पानी है पर यहां की भोगौलिक परिस्थितियों के कारण यहां की अकाल पिडित किसानों को राहत नहीं पहुँच पाती। इनी परिस्थितियों को ध्यान में रखकर सन 1999 में सुलवाडे जामफल लिफ्ट इरिगेशन परियोजना का गठन किया पर निधी उपलब्द न होने के कारण पिछले दो दश्कों से इस परियोजना की शुरुवात नहीं हो पाई है। महराश्ट के इस भयावा अकाल की समस्या देखते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी जी की नित्रत्व में केंद्र सरकार ने इस परियोजना को बली राजा जलसन जीवनी योजना में शामिल कर स्पेशल प्राकेश प्रदान किया। सुलवाडे जामफल लिफ्ट इरिकेशन परियोजना का उद्गम मौजुदा सुलवाडे बैरिच के उपरी भाग पर तापी नदी के तट पर नियोजित है। जहां से 9.24 टीम से पानी लिफ्ट करके उसे कुल 5 स्टेज में नए 3 डैम और मौजुदा 9 तलाओं में डाला जाना प्रस्तावित है। इसके लिए कुल 84,889 हपिक शमता के 32 पंप कुल 5 पंप ग्रिह में लगाये जाएंगे। लिफ्ट किये गए पानी को शुरुवाती 2 स्टेज में प्रस्तावित जामफल डैम में डाला जाएगा। इस डैम से सिंध खेडा तहसिल के 48 गाओं में 26,907 हेक्टर जमीन पर नहर और पाइप के माध्यम से सिचाई करना प्रस्तावित है। इस डैम में आया हुआ अतरिक्त पानी आगे धुलिया तहसिल के भवानी, पिंपले और शेवगी ये तीन डैमों में और मौझुदा नौ तलाओं में डाला जाएगा। और दुलिया तहसिल के 52 गाओं में 6,460 हेक्टर जमीन पर नहर और पाइप द्वारा सिचाई की जाएगी। इस प्रकार इस सिचाई परियोजना के माध्यम से धुलिया जिलहे के कुल 100 गाओं के 33,376 हेक्टर जमीन पर सिचाई करके अकाल से जूचते हुए एक लाग से जादा गरीब और पिछडे किसानों को राहत पहुँचाई जाएगी।